नमस्कार, Pyara Hindustan देख रहे हैं आप, मैं हूँ आपके साथ अर्जुन खजूरिया। Ayodhya में हम मौजूद हैं और आप देख सकते हैं इस समय यहाँ पर फूल आपको नजर आएँगे। सजावट जो है वो यहाँ पर उसकी तैयारियाँ जोरों शोरों से चल रही हैं। और इस समय अगर बात करें Ayodhya के अलग-अलग जगहों पर इसी तरीके से जो है यहाँ पर फूल जो बड़ी संख्या में, अगर बात की जाए हर जगह पर जो है 150 से 200 टन फूल जो है वो यहाँ पर पहुँच रहे हैं। इसमें अगर बात की जाए ना ही केवल भारत देश के अलग-अलग प्रदेशों से बल्कि अगर बात करें विदेशों से भी फूल यहाँ पर पहुँच रहे हैं। और आप इस समय जो डिजाइन मेरे पीछे देख रहे हैं इसी तरीके से जो है पूरी Ayodhya को सजाया जाएगा। इन डिजाइन से जो है Ayodhya को सजाया जाएगा। लगभग 1200 से 1300 इसी तरीके के डिजाइन जो है वो यहाँ पर बनेंगे। और अभी काम जो है जोरों शोरों से चल रहा है, जिसमें आपको बता दें लगभग 1500 से ऊपर जो कारीगर है जो कि पूरे देश भर से आया है। अगर बात की जाए जैसे उत्तर प्रदेश की अगर हम बात करें बुलंदशहर, सीतापुर, उसके अलावा दिल्ली से कुछ लोग आए हैं, साउथ इंडिया से जो है लोग यहाँ पर पहुँचे हैं। और आप देख सकते हैं जो मैंने 1200 से 1300 डिजाइन की बात की, कुछ इन बोर्ड्स पे जो है यहाँ पर डिजाइन बन रहे हैं, कुछ डिजाइन और ब-, और बन करके जो है यहाँ पर तैयार हुए हैं। इस समय देख सकते हैं आप विजुअल में मेरे कैमरा पर्सन जो है वो आपको दिखा रहे हैं। और उसके अलावा अगर आप देखें लगातार जो यहाँ पर सामान है वो यहाँ पर आता जा रहा है अलग-अलग प्रदेशों से। और सीधे तौर पर अगर सीधे तौर पर अगर बात की जाए यहाँ पर जो विदेशों से फूल आ रहे हैं, क्योंकि लगातार हम जो है वो थाईलैंड की बात करते हैं फूलों को लेकर के, तो थाईलैंड से जो है वो यहाँ पर फूल आ रहे हैं। मेरे कैमरा पर्सन आपको जो है वो यहाँ पर दिखाएँगे, वो विजुअल्स आपको दिखाएँगे। ये जो फूल आपको बीच में नजर आएगा गेंदों के फूल के बीच में, ये थाईलैंड से आए हैं। इसके अलावा अगर बात की जाए तो यूरोप से फूल आए हैं, France की राजधानी पेरिस जो है वहां से जो है फूल यहाँ पर पहुँचे हैं। लेकिन अधिकतर जो यहाँ पर अगर बात की जाए, यहाँ पर जो अधिकतर फूल हैं वो अलग-अलग देश के ही जो है राज्यों से आए हैं, चाहे उसमें बात हो हिमाचल प्रदेश की, चाहे उसमें बात हो राजस्थान की, चाहे बात हो उत्तर प्रदेश की, तो अलग-अलग जगहों से, कोलकाता से जो है वो यहाँ पर फूल पहुँचे हुए हैं। और इस समय देख सकते हैं आप ये पूरा का पूरा जो मैदान है ये, इसमें आपको केवल और केवल फूल जो है वो यहाँ पर नजर आएँगे। रोजाना अगर बात करें ट्रक, ट्रक्स जो है वो यहाँ पर पहुँच रहे हैं फूलों से भरे हुए, जिसमें एक ट्रक में जो है लगभग 10 से 15 टन फूल जो है वो यहाँ पर पहुँच रहे हैं। और उसके अलावा आप देख सकते हैं यहाँ पर जो वर्कर्स काम कर रहे हैं इनकी भी बहुत बड़ी संख्या है। कुल आपको बता दें Ayodhya में तीन जगहों पर, तीन जगहें जो है वो चिन्हित की गई हैं जहाँ पर ये काम जो है इस समय चल रहा है। इस समय हम जिस जगह पर मौजूद हैं ये दरअसल बाईपास जो बाहर बाईपास निकल रहा है, यहाँ पर Ayodhya से लखनऊ का बाईपास निकल रहा है, यहाँ पर जो है इस समय हम मौजूद हैं, इस कैंप में हम मौजूद हैं जहाँ पर ये फूलों का काम हो रहा है। फिनिशिंग जो है वो यहाँ पर दी जा रही है। आप देख सकते हैं बहुत से कारीगर जो है वो गेंदे के फूल बना रहे हैं, बहुत से कारीगर जो थाईलैंड से फूल आए हैं उनके जो बुकेज जो है वो यहाँ पर तैयार कर रहे हैं। और बड़ी संख्या में जो है कारीगर यहाँ पहुँचे हुए हैं, लगातार अभी भी कारीगर पहुँच रहे हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर आ, साज सज्जा के लिए, सजावट के लिए जो है वो सीधे तौर पर जो है सामान लगातार आते जा रहा है, ताकि 22 जनवरी को जिस दिन प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम है उस दिन Ayodhya पूरी सजी हुई नजर आए। जैसे आ, कहा जाता है कि जब त्रेता युग में दीपावली आ, हुई थी, यानी कि दीपावली अब हम मनाते हैं जब भगवान श्री रामचंद्र जो 14 साल का वनवास काट करके वापस इसी Ayodhya नगरी पहुंचे थे, उस समय जिस तरीके से Ayodhya को सजाया गया था उसी तरह बिल्कुल त्रेता युग जैसा लगे, इसी तरह जो है 22 जनवरी को लेकर के तैयारियां जो है वो प्रशासन की तरफ से, चाहे नगर निगम Ayodhya हो, चाहे उत्तर प्रदेश की सरकार हो, योगी आदित्यनाथ सरकार हो, वो जोरों शोरों से तैयारियां कर रही है, क्योंकि मेहमान जो है वो यहाँ पर देश विदेश से आने वाले हैं। इसके बाद अगर जैसे बात की जाए तो जैसे खुद ट्रस्ट ने बताया था कि 50 देशों के तिरपन डेलीगेट जो है वो यहाँ पर पहुंचेंगे, तो एक अलग सी छटा जो है वो उनको दिखेगी। ये वही Ayodhya, अगर आप आज से 4 से 5 साल पहले Ayodhya आए थे तो आपने Ayodhya को देखा होगा कि क्या हालत थी Ayodhya की, लेकिन आज अगर आप Ayodhya को देखेंगे और आकर के 22 जनवरी के बाद अगर आप Ayodhya को देखें, क्योंकि अभी भी कुछ निर्माण कार्य जो है उनको अंतिम स्वरूप जो है वो यहाँ पर दिया जा रहा है, तो आपको नजर में आएगा कि कैसे तैयारी जो है वो यहाँ पर Ayodhya में की जा रही है। और आप यहाँ देख सकते हैं जो काम यहाँ पर जोरों शोरों से यहाँ पर चल रहा है, पूरा एक मैनेजमेंट जो है वो यहाँ पर लगाया गया है। और इसके अलावा आप आगे भी देखेंगे तो यहाँ पर भी जो है वो फूल जो है वो बड़ी संख्या में रखे गए हैं। यहाँ पर भी जो है फूलों को जो है अंतिम स्वरूप जो है वो दिया जा रहा है। जो डिज़ाइन जो है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये छोटे-छोटे जो है डिज़ाइन यहाँ पर आपको दिखेंगे तैयार किए गए। लेकिन इनमें अगर मेहनत की बात की जाए, एक कारीगर की मेहनत की बात की जाए, तो इसमें एक एक ही बनाने में कितना समय लगता है? 25 मिनट, बिल्कुल 25 मिनट से आधा घंटा जो है वो एक ये बुके जो है तैयार करने में लग जाता है, क्योंकि आप इसमें देखेंगे तो आपको अलग-अलग किस्म के फूल जो है वो इसमें नजर आएंगे, अलग-अलग प्रकार के फूल जो है वो यहाँ पर नजर आएंगे। फिर उनका कटिंग करना होता है और उनको एक डिज़ाइन में जो है यहाँ पर तब्दील करना होता है, तो इसीलिए जो है इसमें काफ़ी ज़्यादा समय जो है वो यहाँ पर लगता है। और आप देख सकते हैं पीछे पूरा सा एक अंबार लगा हुआ है यहाँ पर, और सुबह शाम दिन रात जो है वो यहाँ पर काम जो है वो लगा हुआ है। लेकिन बड़ी संख्या में गेंदे के फूल जो है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। इसके अलावा अगर बात की जाए तो और भी जो दो जगहें हैं वहां पर भी इसी तरीके से काम जो है, इसी युद्ध स्तर पर काम चल रहा है, क्योंकि अब अगर बात की जाए प्राण प्रतिष्ठा का जो कार्यक्रम है वो काफी ज्यादा नजदीक आ चुका है। जी हाँ, 22 जनवरी काफी ज्यादा नजदीक आ चुके हैं। इससे पहले भी हमने जो एक छोटा सा स्वरूप देखा था 30 दिसंबर को, जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Ayodhya के दौरे पर पहुंचे थे, तो उस समय कहा गया कि Ayodhya काफी सजाई गई है। लेकिन आप यकीन मानिए, अगर आपने वो 30 दिसंबर का जो है यहाँ पर Ayodhya को देखा था और अब जो आप 22 जनवरी को Ayodhya देखेंगे, आपको उसमें भी जमीन आसमान का फर्क जो है वो नजर आएगा। सुबह शाम दिन रात हर जगह जो है वो यहाँ पर युद्ध स्तर पर काम चल रहा है। अगर आप, हमें खुद ये कितना अनुभव हुआ है कि हम रात को जहां से कवरेज करके गए, सुबह वापस जब उस जगह कवरेज करने आते हैं तो एक रात के अंदर ही वहां पर जो है पूरी काया पलट हो जाती है। मशीनें जहां पर भी लगी हुई हैं, चाहे फिर वो आ, रोड पर काम करने की बात हो, चाहे फिर वो साफ सफाई की बात हो, क्योंकि स्वच्छ तीर्थ अभियान की शुरुआत की गई मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की तरफ से, तो हर जगह जो है जोरों शोरों से काम चल रहा है। इसी बीच हमने आपको यहाँ पर यह भी दिखाने का प्रयास किया कि जो जब घर में भी हम कुछ साज सज्जा करते हैं, जैसे मान लीजिए हम दीपावली के समय जब घर की सजावट करते हैं, दुकानों की, बाजारों की सजावट करते हैं, तो उसमें फूल का एक बहुत ज़्यादा महत्व है। फूलों का एक बहुत, अगर बात करें सनातन धर्म में एक बहुत बड़ा महत्व है। और जब भी कुछ भी यहाँ पर हम पुण्य का काम करते हैं तो उसमें जो है फूलों का इस्तेमाल किया जाता है और सजाने के लिए जो है फूल से बेहतर जो है कुछ भी नहीं है। और आप देख सकते हैं इसीलिए यहाँ पर जैसा बार बार प्रयास था कि त्रेता युग जैसा फील आए, इसीलिए जो है यहाँ पर इतने फूल जो है वो अब जहाँ से कमी पड़ी, जैसे हमने आपको बताया हिमाचल प्रदेश से फूल मंगाए गए, राजस्थान से फूल मंगाए गए, कोलकाता से फूल मंगाए गए, उत्तर प्रदेश से फूल मंगाए गए और बहुत से लोग जो यहाँ पर कारीगर हैं वो यहाँ पर जो है सदर्न इंडिया से यानी कि दक्षिण भारत से जो है वो भी यहाँ पर कारीगर आके काम कर रहे हैं। और हर कोई आप देख सकते हैं इस समय पूरा युद्ध स्तर पर यहाँ पर जो है वो काम चल रहा है, सभी जो है वो लगे हुए हैं यहाँ पर। और साथ ही साथ अगर बात की जाए तो यहाँ पर कुछ लोग जो है वो फूलों की बड़ी मालाएं एक तरफ बना रहे हैं और देख सकते हैं आप यहाँ पर जो फूलों की मालाएं बनाई जा रही हैं वो साथ ही साथ जो है उनको पैक करके जो है वो लिया जा रहा है सजाने के लिए। साथ ही साथ जो यहाँ पर फ्रेम बोर्ड हमने आपको दिखाए, वो फ्रेम बोर्ड बन करके जो है यहाँ पर हाईवे पे लगाने के लिए एयरपोर्ट से लेकर के जो पूरा लता मंगेशकर तक, चौराहे तक का जो पूरा रास्ता है वहां पर ये बोर्ड लगाए जाएंगे। तो साथ ही साथ जो यहाँ पर बोर्ड तैयार हो रहे हैं उनको ले जाया जा रहा है साथ ही साथ लगाने के लिए। अभी आप देख सकते हैं ये पूरी टोकरी में जो है यहाँ पर आपको नजर आएगा जो फूलों की मालाएं बनाई गई वो यहाँ पर, और ये पिछले दो से तीन दिन से यही काम चल रहा है। जो भी चीजें यहाँ पर बन जाती हैं उसको साथ ही साथ जो है वो यहाँ से भेज दिया जाता है ताकि लगाने में जो है सुगमता जो है जो कारीगर है उनको सुगमता जो है मिले इनको लगाने में। और ऐसे ही लगातार जो है यहाँ से चीजें बना करके भेजी जा रही हैं, यहाँ से जो है फूलों को बना करके उनकी मालाएं बना करके फ्रेम बोर्ड बना करके यहाँ से जो है भेजा जा रहा है। और साथ ही साथ लगातार और सामान जो है वो ट्रक में और फूल जो है वो ट्रक्स में आते जा रहे हैं और लगातार यहाँ पर सुबह शाम दिन रात सजाने का काम जो इसी तरीके से जो है 21 तारीख रात तक जो है चलता रहेगा, ताकि 22 तारीख को जब आप देखेंगे, 22 जनवरी को जब आप देखेंगे प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम चार सौ छियानवे वर्षों के बाद रामलला जो विराजमान होने जा रहे हैं श्री राम जन्मभूमि मंदिर में, उस समय एक अलग ही छटा जो है वो Ayodhya की देखने को मिलेगी और 160 से ज्यादा देशों में इसका जो है लाइव प्रसारण, लाइव ब्रॉडकास्ट जो है होने वाला है। उस नाते यही जो यहां से फूल अभी बन करके सज करके जा रहे हैं, यही ब्रॉडकास्ट जो 160 देशों में देखा जाएगा। और तो उस समय आप सोचिए Ayodhya की क्या छटा जो है पूरी दुनिया में देखने को मिलेगी। बहरहाल आपका क्या कहना है इस पूरी रिपोर्ट पर, आप जरूर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें, क्योंकि Ayodhya से लगातार कवरेज हमारी जारी है और 22 जनवरी का हमको भी बेसब्री से इंतजार है, आपको भी बेसब्री से इंतजार है। और यकीन मानिए ना ही केवल Ayodhya, पूरा देश इस समय सज रहा है। देश के हर एक कोने में इस समय इसी तरीके से साज सजावट, कोई भी छोटी गली हो, कोई भी बड़ा मोहल्ला हो, सब जगह जो है इसी तरीके से सजावट जोरों शोरों से चल रही है। तो Ayodhya में तो सजावट होगी। बहरहाल बने रहे आप Pyara Hindustan के साथ, लगातार कवरेज हमारी जारी है Ayodhya से नॉन स्टॉप। आपकी इस पर क्या प्रतिक्रिया, आपकी क्या तैयारी है बाईस जनवरी को लेकर, आप ये जरूर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें। वीडियो जर्नलिस्ट विजय के साथ अर्जुन खजूरिया, Pyara Hindustan, Ayodhya.